सोशल मीडिया पर तेजी से एक वीडियो वाइरल हो रहा है कि जैपुर के जो चार दरवाजा रामगन जिलाका है वहां बाजार बंद नहीं है इस वक्त उसी शेतर में हैं हम मेरे साथ कश्मीरा दनवानी जो इस्थाने निवासी हैं वो भी मौजूद हैं उनी से उनके साथ हम ये देखने निकले हैं कि क्या सही में बाजार खुले हैं या बंद हैं अधिकांज जो बजार हैं वो बंद है सारी दुकाने और कुछ लोग जरूर सड़क पे गूम रहे हैं लेकिन जो वीडियो वाइरल हो रहा है कि साब बजार खुले हैं बजार खुले हैं ऐसा कुछ भी नहीं है पुरा बजार जो है वो बंद है यहांपर चारोतरफ पुलिस तैनात है किसी तरह के ओब्ीडबार नहीं है और चोर तरफ रास्ते जो हैं वो specially बंद हुए मैं लेकिन वीडियो जो है किसी ने वायरल किया है कि बाजार खुला है दौकि आपके सामने हैं कि बाझार पूरी तरीके से बंद है पुलिस कुद यहां आघव और गेट भी बन कर रखा है पुलिस ने यहां पे उसके बावजूद लोगों ने जो है वह मऽहुल बना रखा है कि यह बाझार खुलर है कि चाहिए आप यह रोकल रहते हैं क्या बजार बने बिल्कुल बोल रहे हैं आप राम गया मजार के लिए वीडियो वारल हुआ है वह बिल्कुल ऐसा हमारी ततोदारा ये वीडियो वारल किया गया है मैं खुद मौझूद हूं मैं जैपुर शहर का निवासी हूं और यहीं चांदी के डक्सार हवाम मेल के नीचे कालमने मंदर क पास मैं निवास करता हूं मैं खुद मौझूद हूं पत्रकर साब मेरे साथ है राम का मजार पूरा का पूरा बंद पड़ा हुआ है चारदर वज्जा गार्डगेट पूरा बंद पड़ा हुआ है ये तो कुछ लोगों ने माहूल खराब करने के लिए वीडियो बनाके व हुआ है यह हम वहीं वाजूद अब गया है यह नहीं से बात कर लेगे एक सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल हो रहा है कि बाजार खुले हैं और लोग लोग अफवा फैला रहे हैं तो ऐसे लोगों से एक ही चीज है कि अफवाओं का अफवाओं से साफधान रहें आपने देखा वह वीडियो जो लोग फैला रहे हैं पूरा बजार बंद है इतियात के तोरह पे पुलिस मौझूद है इस्थानी लोग भी चाजा वह वह ताने के पुलीस यहां मौझूद है लोकल जो वालिंटर्स है यह ऐसे लोग जो अफवाई फेला रहे हैं इनसे बचने के लिए ज़रूरी है कि हम आप यहीं रहते हैं असपासी क्या आपने भी देखा हो वीडियो एक अफवा चल दी थी विल्कुल आप खुद देख लें कि मार्गेट पूरा बंद है चारो तरब जो है दुकाने बंद है पूरा बजाद सुन्सान है अलाकि कुछ एक मेडिकल स्टोर जो खुले हैं लेकिन उडी थी अफवा यह है कौन सी जगह पिंजाकडे चार दरवाजा और गोडा निकास रोड़ यह है यह बिल्कुल गोडा निकास रोड़ पे ही है पूरा गोडा निकास बंद है लेकिन कुछ लोग जो है वो अफवा फेला कर माहोल बिगाड़ना आप लोग जो घर बैठे हैं उनसे एक निवेदन है कि इस तरह की के अफवाओं से बचे और यह जो लोग माहोल बिगाड़ना चाहते हैं आप और हम अगर मिलकर इस को लड़ाई को लड़ना है तो आपको और हमको मिलकर रहना पड़ेगा ताकि इस तरह की की जो अफवाओं हैं उनको भी मूह तोड़ जवाब हम दे पाएंगे